tom cruise की फ़िल्म सिनेमाघरों में आ गई है। फ़िल्म कौन सी है? अरे भाई साहब, Mission Impossible की सातवीं movie है ये, और क्या ही धमाका कर रही है movie. फ़िल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो tom cruise के किरदार इसमें एक बार फिर गजब कारनामे करते हुए दिख रहे हैं। हमेशा की तरह कहानी एक बार फिर उनके इर्द गिर्द घूमती हुई दिखेगी, जो एक और इम्पॉसिबल मिशन को पूरा करने के लिए निकल गया है। ईथन को एक चाबी ढूँढने का काम दिया गया है, और वो किस चीज की चाबी है, उससे क्या राज खुलने वाले हैं, ये कोई नहीं जानता। इस रहस्यमयी चाबी की तलाश में कई लोग निकल चुके हैं। कई सारी मुश्किलें ईथन के सामने आएंगी, उसकी पूरी टीम के सामने ये सारी मुश्किलें आएंगी। वहीं सिनेमा घरों में tom cruise की इस movie ने सैलाब जैसा माहौल पैदा कर दिया है। इसका पार्ट टू भी हमको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आधी movie ही है, बस आप इतना समझ लो। ये movie 12 जुलाई को ये movie सिनेमा घरों में आ गई थी, दुनिया भर के सिनेमा घरों में, सिर्फ भारत में ही नहीं। तो भारत में इसका क्या रिपोर्ट रही है, क्या रिकॉर्ड इसका रहा है? तो अगर हम रिपोर्ट की माने तो भारतीय बॉक्स ऑफिस तो इसने बारह पॉइंट पचास करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। tom cruise की पिछली film mission impossible fall out दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई थी। उस फिल्म ने भारतीय बॉक्स ऑफिस पर नौ पॉइंट पच्चीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ली थी। उस हिसाब से देखा जाए तो इस movie ने पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। और अगर ये movie इसी तरह चलती रही तो एक वीक के अंदर तो छोड़ो, पाँच दिन के अंदर ही कई नए रिकॉर्ड ये movie बना देगी। वैरायटी की रिपोर्ट के अनुसार mission impossible 7 north America में पचासी से नब्बे मिलियन डॉलर यानी कि लगभग छह सौ अट्ठानवे से सात सौ चालीस करोड़ रुपए का कलेक्शन कर सकती है। इस हिसाब से अपने रिलीजिंग के शुरुआती पाँच दिनों में इसका अंतर्राष्ट्रीय कलेक्शन एक सौ साठ मिलियन डॉलर यानी कि लगभग तेरह सौ तेरह करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगा। इसी के चलते फिल्म की ग्लोबल ओपनिंग ढाई सौ मिलियन डॉलर यानी कि दो हजार इक्यावन करोड़ रुपए पहुंच सकती है। तो जब हम रिकॉर्ड की बात करते हैं तो कंपैरिजन तो बनता है, तभी तो जो रिकॉर्ड होते हैं उनकी अहमियत बनती है, नहीं तो लोग डाटा कलेक्ट करे ही क्यों। इसीलिए तो डाटा कलेक्ट करते हैं लोग, ताकि एक दूसरे को नीचा दिखा सकें। तो हाँ, तो इस साल रिलीज हुई बाकी हॉलीवुड फिल्मों के कलेक्शन की अगर हम बात करें तो विन डीजल और जेसन मोमोआ की फर्स्ट एक्स ने भी भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कमाल की कमाई की थी। उसने भी बारह पॉइंट पचास करोड़ रुपए की ओपनिंग ले ली थी। लेकिन जॉन विक चैप्टर फोर ने दस करोड़ रुपए और एंटमैन ने नौ crore, guardian of the Galaxy ने सात पॉइंट तीस करोड़, बस इतने की ही ओपनिंग ये सारी movie ले पाई थी। पर tom cruise एक बार फिर अपना जलवा बिखेरते हुए दिख रहे हैं। Mission Impossible 7 के डायरेक्टर क्रिस्टोफर मैक्वेरी हैं। इसमें tom cruise के साथ हेली एटवेल, रेबेका, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल movie बहुत अच्छी है भाई साहब, एक्शन ने एकदम धमाल कर रखा है। अगर आपने movie नहीं देखी तो आपको देखनी वैसे चाहिए। जहां बॉलीवुड की बेकार movie पर भी आप टिकट ले लेते हो तो इससे अच्छा ये है कि अगर टाइम है आपके पास और उससे भी अहम है कि अगर पैसा है आपके पास तो आप ये movie जरूर देखिए। हिंदी में देखने को मिल जाएगी आपको सिनेमा घरों में। तो जाइए देखिए, एक्शन का मजा लीजिए। और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।